जियोलॉजिकल टाइम स्केल के अंदर आज हम लास्ट एरा Cenozoic era की बात करने जा रहे हैं, जिसको हम कॉमनली Age of mammals का नाम देते हैं। लेकिन अगर इक्वल जस्टिस से देखा जाए तो उसको हम age of flowering plants, age of insects या फिर एज ऑफ बर्ड्स का भी नाम दे सकते हैं। तो अस्सलाम वालेकुम students, welcome to zoology with Amna. तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर Cenozoic era को देखें या इसके इंट्रोडक्शन को देखें तो हमारे पास 65 मिलियन ईयर्स तक रहा है। अब इसको हम Age of mammals, बर्ड्स या फिर फ्लावरिंग प्लांट्स का नाम देते हैं क्योंकि इस एरा के अंदर इन सारे ग्रुप्स की ही बहुत ज़्यादा एवोल्यूशन हुई, बहुत ज़्यादा हमें वैरायटी देखने को मिली। अब इस एरा के अंदर क्या हुआ कि जो पोलर रीजन्स थे वो कूल हुए। इसके अलावा जो जनरल वार्म टेम्परेट क्लाइमेट था उसने काफ़ी ज़्यादा क्लाइमेट रेंज को जो था वो राइज़ किया, यानी हमें different parts of the world में डिफरेंट क्लाइमेट देखने को मिला। अब Cenozoic era के अंदर टू पीरियड्स आ जाते हैं, tertiary period और quaternary period. अब इसमें हम इसको सेवन एपॉक्स में डिवाइड करते हैं, जिसमें से जो फर्स्ट फाइव एपॉक्स हैं वो tertiary period के अंदर आ जाते हैं और जो लास्ट टू एपॉक्स हैं वो हम quaternary period के अंदर उनको कैटेगराइज करते हैं। अब अगर tertiary period के एपॉक्स को सबसे पहले देखें तो इसमें हमारे पास आ जाते हैं पैलियोसीन, eocene, oligocene, miocene और pliocene. और अगर क्वाटरनरी के देखें तो भाई ऑफकोर्स क्वाटरनरी में हमारे पास आएंगे pleistocene और holocene. ओके जी, सबसे पहले अगर हम पीरियड्स में देखें तो tertiary period को अगर डिस्कस करें तो जैसे हमने देख लिया कि इसके अंदर हमारे पास फाइव एपॉक्स आ जाते हैं। अब इसमें क्या हुआ, मैमल्स और बर्ड्स की एवोल्यूशन हुई है। इसके अलावा जो एंजियोस्पर्म्स हैं या फिर जो फ्लावरिंग प्लांट्स हैं इन्होंने वाइड स्प्रेड डोमिनेंस अटेन की है। अब मैमल्स ने सारी की सारी इकोलॉजिकल निशेस को ऑक्यूपाई किया, मतलब कि हमें सारे के सारे मैमल्स जैसे कि जी आर्बोरियल हो गए या फिर आर्बोरियल मतलब ट्रीज़ के ऊपर रहने वाले, फोसोरियल हो गए यानी जो बोरो बना के रहते हैं वो हो गए। इसके अलावा जो इंसेक्टिवर्स यानी इंसेक्ट ईटर्स जो हो गए, यानी सारे के सारे ही जो मैमल्स थे वो हमें नज़र आए हैं tertiary period के अंदर। अब अगर थोड़ा सा इसके एपॉक्स को देखें तो एलिफेंट्स, हॉर्सेस, पिग्स और पेकारी सबसे पहले इनके जो फॉसिल्स हमने eocene के अंदर डिस्कवर किए हैं। इसके अलावा जो डियर, कैटल और दूसरे जो एंटीलोप्स हैं इनके फॉसिल्स हमें सबसे पहले oligocene एपॉक के अंदर देखने को मिले हैं। अगर एक्वेटिक एनिमल्स को देखें तो एक्वेटिक एनिमल्स के अंदर जो वेल्स और पोरपोइजेस थे ये हमें eocene के अंदर नज़र आए हैं। अगर मॉडर्न बर्ड ऑर्डर्स की बात करें तो मॉडर्न बर्ड ऑर्डर्स ज़्यादातर हमें eocene के अंदर देखने को मिले हैं। अगर miocene में देखें तो miocene या फिर जो मियोसीन वर्ड है इसके अंदर हमें सील्स और सी लॉइंस देखने को मिली हैं। तो यहाँ पे आप tertiary period के जो एनिमल्स थे या फिर अगर मैं कहूँ मैमल्स थे उनको आप देख भी सकते हैं।
तो नेक्स्ट हमारे पास जो पीरियड है वो हमारे पास है जी quaternary period. अब quaternary period को हम एज ऑफ मैन का भी नाम देते हैं क्योंकि इसमें ह्यूमंस की एवोल्यूशन हुई है। अब इसमें टू epochs आ जाते हैं। अब अब ऑफ कोर्स ये टू epochs कौन से है जी? एक तो हमारे पास है pleistocene और दूसरा हमारे पास है holocene, जिसको हम रीसेंट का भी नाम देते हैं। अब pleistocene के अंदर क्या हुआ कि four periods of heavy glaciation हुई है और जो लास्ट ग्लेशिएशन हुई है यानी जो बर्फ़बारी हुई है वो हमारे पास इलेवन थाउजेंड ईयर्स एगो हुई है। अब ये हमारे पास जो हैवी ग्लेशिएशन के पीरियड है ये इतनी ज़्यादा हैवी ग्लेशिएशन होती थी कि हमारे पास जो अर्थ है या फिर हमारे पास जो कॉन्टिनेंट है उनके ऊपर थ्री थाउजेंड मीटर थिक जो थी वो आइस की शीट प्रेजेंट होती थी ग्लेशिएशन के पीरियड में। अब इसमें अगर मैरीन फाना को देखें यानी जो मैरीन के अंदर ऑर्गेनिजम्स या फिर जो एनिमल्स प्रेजेंट थे वो आज के एनिमल्स से बहुत कम ही डिफरेंस शो करते हैं, यानी ऑलमोस्ट आज के ऑर्गेनिज्म से बिल्कुल सिमिलर थे। और अगर टेरेस्ट्रियल फाना के अंदर देखें तो टेरेस्ट्रियल फाना में हमने देखे हैं quaternary period के अंदर मैमथ्स को, मैस्टोडोन्स, वुली रेनोस। कोल्ड क्लाइमेट के अंदर अगर हॉट क्लाइमेट या फिर वार्म क्लाइमेट के अंदर देखें तो इसमें हमने देखा है एलिफेंट्स, हॉर्सेस, कैमल्स और डियर्स को। अब quaternary period में जो हमें मैमल्स देखने को मिले उसमें से काफ़ी ज़्यादा एक्सटिंक्ट हो गए pleistocene के एंड पर ही। अब होमो सैपियंस को अगर देखें तो होमो सैपियंस सबसे पहले हमें निएंडरथल मैन के तौर पे नज़र आया, यानी निएंडरथल मैन के फॉसिल्स को हमने डिस्कवर किया लेट pleistocene पे, और इसका जो सक्सेसर था क्रो मैग्नून मैन वो आज से तकरीबन फिफ्टी थाउजेंड ईयर्स अगो पहले जो था वो हमें नज़र आया। तो यहाँ पे आप quaternary period के मैमल्स को देख भी सकते हैं। तो स्टूडेंट्स ये थी आज की वीडियो। अगर आपका इसमें से कोई क्वेश्चन है, कन्फ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट के अंदर पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो मुझे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।